तो दोस्तों, आज मार्च की सत्रह तारीख है और ये जो आप देख रहे हैं ये दोनों मेरे मधुकामिनी के प्लांट्स हैं। एक जो आप देख रहे हैं ये वाली जो वैरायटी है ये मिनी वैरायटी है, इसको मिनिएचर बोलते हैं वैरायटी। इसकी खास बात है इसकी जो पत्तियों का साइज़ है वो थोड़ा छोटा रहता है और हैवी फ्लावरिंग प्लांट रहता है। इसमें इस तरह से अगर आप देखिएगा अभी जो कलियां हैं वो बननी स्टार्ट हुई हैं, वाइट कलर के अंदर जो छोटे छोटे फ्लावर्स हैं वो निकल कर आते हैं। और दूसरी ये जो आप देख रहे हैं ये नॉर्मल वाली वैरायटी है जिसको बड़ी वाली वैरायटी बोलते हैं। ज़मीन में लगाने पर इस पौधे के जो पेड़ हैं वो डेवलप हो जाते हैं। इसमें भी जो वाइट कलर के फ्लावर्स हैं वो निकल कर आते हैं, लेकिन जो फ्लावर का साइज़ है वो थोड़ा सा बड़ा रहता है इस वाली वैरायटी से। और दूसरी बात ये देखिए, इसमें इस तरह से ये जो सीड्स हैं ये डेवलप होते हैं और इसी सीड पॉट के अंदर इसके जो सीड्स हैं वो मैच्योर होते हैं। इस वीडियो को शेयर करने का जो पर्पज़ है वो ये कि एक पौधे को तो मुझे आज करना है फर्टिलाइज़ और दूसरे पौधे की करनी है repotting. तो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा कौन सा जो बैलेंस्ड fertilizer है वो दोनों पौधों में मैं फीड करने वाला हूं, ताकि दोनों के जो दोनों पौधे हैं वो अच्छे से ग्रोथ करें। नंबर एक, ये देखिए, इसमें अगर आप नोटिस कीजिएगा यहाँ पर जो पौधा है ये थोड़ा बहुत रूट बाउंड है। इसकी जो रूट्स हैं, जो जड़ें हैं वो ऊपर की तरफ आई थी, लेकिन मैंने अच्छे से गुड़ाई कर दी। लेकिन ये जो पौधा है ये पूरी तरह से रूट बाउंड है, इसकी जड़ें पूरी तरह से जो है वो पैक हो चुकी थी, इसलिए मुझे इस पौधे को रिपोर्ट करना ज़रूरी था। और दोनों पौधों में मैंने जो कटिंग प्रूनिंग है वो कुछ समय पहले कर दी थी। ये देखिए यहाँ पर आप नोटिस कीजिएगा, जब मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की थी कि फरवरी में कौन-कौन से काम करने चाहिए, तो उस समय पर इन दोनों पौधों की मैंने जो कटिंग प्रूनिंग है या कह सकते हैं कि हार्ड प्रूनिंग है वो ऑलरेडी कर दी थी। अब दोनों में जो नई ग्रोथ है वो निकलना स्टार्ट हो चुकी है। तो ये समय सही रहता है इनको नई ग्रोथ के समय नया fertilizer देना। सबसे एक ज़रूरी काम इस समय पर रहता है जो पुरानी पत्तियां जो सर्दी में रेस्ट या डोरमेंसी में थी, इस समय पर इन लीव्स को यहाँ से रिमूव करना। तो ये देखिए मैंने इसकी सभी की सभी जो पुरानी पत्तियां हैं वो रिमूव कर दी। अगर आप गौर से नोटिस कीजिएगा तो ये पुरानी जो डोरमेंसी में रही थी कुछ समय तक सर्दी के मौसम में, इनमें शाइनिंग बिल्कुल भी नहीं थी, बिल्कुल बेजान सी हो चुकी थी और नई पत्तियों में आपको चमक दिखाई देगी। दूसरा, इस तरह की जो पुरानी पत्तियां रहती हैं कई बार फंगस को कैच करती हैं, तो ऐसे समय में इस तरह की जो भी पुरानी पत्तियां आपके पौधे में रह जाएं उन सभी पत्तियों को ज़रूर से रिमूव कर दीजिए, ताकि पौधा जो नई ग्रोथ है वो हेल्दी से अच्छे से कर सके। तो ये पहला काम रहता है पुराने पौधे में करने के लिए। उसके बाद दूसरा जो काम है, इस रूट बाउंड प्लांट की जितनी भी ये रूट्स हैं जो फंस चुकी हैं, इन सभी को रिमूव करना। मैंने ऑलरेडी कुछ एक वीडियोस में शेयर भी किया था।
कि इस तरह से प्यार से इसकी रूट बॉल को यहाँ से बचाते हुए आपको सभी की सभी जो रूट्स हैं, जो साइड रूट्स हैं, उन सभी की सभी रूट्स को कट कर लेना है, ताकि रूट बॉल जो है वो बाकी रह जाए और साइड की जो रूट्स हैं वो सभी की सभी उनकी छटाई हो जाए। तो ये देखिए मैंने ये काम अच्छे से कर लिया है। अब हमारे पास ये बस रूट बॉल बचा है। जैसे मैंने आपको बताया कि रूट्स को साइड से रिमूव करना है, रूट बॉल को ऐसे ही रहने देना है, रूट बॉल को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना। ये काम आप या तो मानसून के समय पर या फिर इस समय मार्च अप्रैल में जब स्प्रिंग सीज़न रहता है तब कीजिएगा। अब हम इस पुरानी सॉइल में से सारी जो रूट्स हैं वो बाहर निकाल कर फेंक देंगे। तो ये इस पुरानी मिट्टी को रीयूज़ करेंगे। उसके बाद आपके साथ जो fertilizer है वो शेयर करता हूँ, कौन सा जो fertilizer है वो इसके लिए बढ़िया रहता है। तो ये देखिए इसमें से मैंने मैक्सिमम जो बड़ी बड़ी रूट्स हैं वो क्लीन कर ली हैं, इस तरह से रूट्स को बाहर निकाल लिया। ये मिट्टी बिल्कुल पोरस है। अब वही सेम गमला जो पहले मैंने इस्तेमाल किया था, इस तरह से जो बारह इंच का गमला है, इसी के अंदर मैं दोबारा से इस पौधे को रिपोर्ट करूँगा। बेस के अंदर पहले ये सारी जो सॉइल है वो फिल कर लूँगा लगभग सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक। तो ये देखिए सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तक सॉइल फिल करने के बाद हमने प्लांट को यहाँ पर जो है वो प्लेस कर देना है। इसके बाद हमें जो देना है यहाँ पर fertilizer देना है। fertilizer के अंदर ये जो आप देख रहे हैं एक हिस्सा मैंने जो है वो यहाँ पर लगभग लगा लीजिए दो मुट्ठी, दो मुट्ठी के आसपास जो ऑर्गेनिक मैन्योर है ये ब्लैक कलर में आपको नज़र आएगी, ये वाली यूज़ कर रहा हूँ। और दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट, 20 ग्राम के आसपास यहाँ पर सरसों की खली जिसको मस्टर्ड केक बोलते हैं, और 10 ग्राम के आसपास बोन मील। तो इन चारों चीज़ों को अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। इसकी जो 50% क्वांटिटी है यहाँ पर, आधा हिस्सा जो है इस क्वांटिटी का वो मैं इस वाले गमले में जो है वो फीड कर दूंगा। यहाँ पर इसकी रूट्स के आसपास इस तरह से डाल दूंगा। इस गमले के अंदर इसकी 50% जो रेशियो है वो इस गमले में फीड करूंगा। और बाकी का जो हिस्सा है वो मैंने नई सॉइल मिक्स से जो है वो फिल कर दिया। इस तरह से हमारा जो प्लांट है अपनी नई ग्रोथ के लिए बिल्कुल लगकर रेडी है। अगर आप इस पौधे के लिए नया सॉइल मिक्स रेडी कर रहे हैं तो उसके अंदर एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा जो है वो वर्मी कंपोस्ट या कावडंग जो भी आपके पास अवेलेबल रहे, और एक हिस्सा रेत या सैंड या बजरी का इस्तेमाल कीजिए। इस तरह से चार हिस्सों में जो मिट्टी है वो रेडी कर लीजिए। और इस वाले गमले की बात करूं तो इसके अंदर ये मैं जो बचा हुआ हमारा fertilizer है इस तरह से चाहे तो इसके डीप गुड़ाई करके आप ऐड कर सकते हैं, चाहे इसी तरह से जो है वो इस fertilizer को मिक्स कर दीजिए। इस तरह से हमारे दोनों पौधे अब बिल्कुल नई ग्रोथ के लिए, नई फ्लावरिंग के लिए रेडी हैं। इनको हालांकि पूरी धूप चाहिए होती है, लेकिन अभी कुछ दिन के लिए इनको जो है वो सेमी शेड में प्लेस करेंगे, उसके बाद तीन चार दिन के बाद पूरी धूप में। पहली बार पानी देने के लिए यहाँ पर मैं जो यूज़ कर रहा हूँ इस तरह से देखिए, ये सीवीड लिक्विड है। अगर आपके पास ह्यूमिक एसिड हो तो ह्यूमिक एसिड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से इसका पाँच एम एल एक लीटर पानी में आपको डिज़ोल्व कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर देना है। और दोनों गमलों में लगभग 500-600 एम एल जो है वो पानी दोनों गमलों में फीड करना है। यही है कि कुछ इस तरह से हमें इनको पहली बार अच्छे से पानी देना है ताकि इनकी जो रूट्स हैं वो सेटल हो पाएँ, अच्छे से जो है वो टिक जाएं दोबारा से, और ये पौधा अपनी नई ग्रोथ स्टार्ट कर देगा, क्योंकि इसकी रूट्स तो ऑलरेडी सेट हैं, इसकी रूट्स को हमने डिस्टर्ब नहीं किया। तो इस तरह से दोनों गमलों में जो अच्छे से वाटरिंग है पहली बार कर देनी है। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह से मैंने और भी बहुत से जो प्लांट्स हैं जिसमें मोगरा, चंपा या जैस्मिन की बहुत सी वैरायटीज़ जिनको टाइमली आपके साथ जो repotting है वो शेयर की है किस तरह से करनी चाहिए, आप उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। और अडेनियम की भी बहुत सी मैंने वीडियोस इसके रिगार्डिंग जो है वो पोस्ट की हैं। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। और वीडियो का एंड करते हैं। ये देखिए, ये मेरे कैमेलिया के फ्लावर्स हैं, बस इनका अब जो सीज़न है वो जाने ही वाला है।